नमस्कार मैं जीशान जाविद आप देख रहें न्यूज नेटवर्ग टुड़े रीवा के विद्धुत मंदर आपेस में सम्विदा और आउट्सोर्स कंचारियों की हरताल हुई प्रारा उनका कहना सरकार ने अगर हमारी बात नहीं मानी तो हम आगे चलके अपने आंदोयों को अमरण अंसन में भी बदल सकते हुई हमने घृधरना इस सब पर जाकर कुछ लोगों से बात की देखिए हमारी यह खासरी मद्द प्रदेश विद्दुत अधिकारी कंचारी कल्यान संका प्रदर्शन अपनी मांग को लेकर वरिष्ट अधिकारीयों को सौपा ग्यापमन की उचित कारवाई की मांग आप देख रहे हैं नीजनेटवर्ट टूटे मैं चाले दंसारी मैं इस समय मवजूद हूँ रिवा के विद्दुत मंडल ऑफिस में जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर साफ तोर से देख पा रहे होंगे और संबीदा के यहां पर कमचारी यह हर्ताल पर हैं क्यों है हर्ताल आज बात इसको लेकर क्यों हैं था्ताल पर हमारी वरताल के पाउट सूरस खाल ओर क्मचारी कंपनी में समीलियन किया जाए हैं बताए क्या कहेंगे अब क्या मज़े और हमारी यह मगय हैं कि सासन हमें रिगलर करें और नहीं बिभाग में संबीलियन करें बड़ी बात तो यह सर की वही आउट्सों कर्म जो लगभग 70% की हिसाब से लोग कार कर रहे हैं लेकिन बड़ी समस्यय दुरुबार की यह बात होते ही कि जब वही कर्मचारी अक्सिरेंट हो जाता है तो विभाग पुरी तरह से हास पीछे खड़ कर लेता हैं दो लाग रुपे भी नहीं मिल पाते हैं किसी तरह से कम सक्कम इलाज कर वाले तो सीधी सिमाग है कि विभाग के अधेने सकम सकम डायेट जो बेतर मिलता है ठेकेदारों को इन वहों की है पता ही है कि दो मागे हैं प्रमुक रूप से कि आउट्सोस को समीलियन और समीदा को निमित करन कर गिया जाए और दो हजार बहुत बुरी तरह में सिवरा सिंग मानी सिवरा सिंग जी अस्वासन दिया गया था संकल पत्र भी दिया गया था कि हम आप लोगों निमित करन करेंगे लेकिन आप तक कोई मागे नहीं मानी गई सबसे बुरी है एक बीजेपी की बाद बाद में आज अतनी समस्या की बात करिये लवक दस वरसों से हम लोग उसी पत्पे उसी जगे कार कर रहे हैं और बेतन हम लोगों का दस हजार की अंदर है जिससे गुज जलने वाला नहीं है इतने कम पैसे मिलते हैं कि गुजारा नहीं हो सकता इन लोगों की यह मांगें हैं क्या लगता है आपको की मांगे जाएज हैं बिल्कुल हैं और सरकार को इनके बारों के विचार करना चाहिए इनकी मांगें खो क्योंकि 15 साल से संभीदा करमेशारी सब्सक्राइब करूंगा आज बिवाग में रेगुलर कमचारियों की कापी समस्या है पूरे प्रदेश में जो भी बिजली आपके घर तक पहुंचती है यह आपको स्क्रीन पर मैं एक बार दिखाना चाहूंगा बापचीत आगे बहूं उसके पहले यह जो आप लोग देख है यह रीवा के लोग आपको घर का उजाला जब होता है जब यह लोग यहाँ पर 24 घंटे काम करते हैं क्या मैं सही हूं आप लोग को घर में जो जाला मिलें यह आप सबसे बड़ी दुरभाग के पूर इस्थिती है सरकार नेमित रूप से कमचारियों को रखना नहीं चाहती सरकार को लगता है कि मैं इतनी ज्यादा तंखा क्या दूँ जब 8000-10000 में लोग काम करने के लिए त्यार हैं लेकिन यहां पर जैसा कि यह लोग अपनी मांग पर रहे हैं अब आपको कब तक आपकी मांग रहेगी यह जिब तक हम लोगों का लिखित यहा कि हमरम अनसन भी कर सकते हैं हमारी केवल छोटी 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 पाँच मांगें उन मांगों को सरकार चाहे तो बड़ी आसानी से पूरी कर सकती है इन लोगों की सब्से बड़ी मांग गये कि इनको नियमेट कर दिया जाए इनको जब भी कोई दुरगहटना होती है उस दोर और से कहना अगर हमें नियमित नहीं किया गया तो हम अमरा अंसन भी कर सकते हैं ताज़त आई खबरों के लिए नियूज नेटवर्क टुड़े से जुड़े रहिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाईए और देखते रहिए नियूज नेटवर्क टुड़े